गुड मॉर्निंग बच्चों। लोक प्रशासन के तुलनात्मक अध्ययन को आगे बढ़ाते हुए आज हम तुलनात्मक लोक प्रशासन के नेचर को या उसकी प्रकृति को पढ़ेंगे, जैसा कि Fred W Riggs के हिसाब से है। Fred W Riggs एक बहुत ही बड़े विचारक थे और उन्होंने कंपैरेटिव पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के तुलनात्मक लोक प्रशासन के क्षेत्र में उसके बारे में बहुत सारी थियरीज, बहुत सारे मॉडल्स और स्पेशली इंडिया के बारे में या डेवलपिंग कंट्रीज़ के बारे में या डेवलपमेंट एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में बहुत सारा योगदान या बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान Fred W Riggs जी ने दिया है। तो आज हम इसका कंपैरेटिव पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का नेचर पढ़ेंगे या उसके क्षेत्र की प्रकृति पढ़ेंगे जो Fred W Riggs ने दिया गया है। नेचर से क्या अर्थ है? तुलनात्मक लोक प्रशासन के विकास के साथ साथ इसकी प्रकृति में भी परिवर्तन होता रहा है। लोक प्रशासन के स्वरूप में धीरे धीरे चेंज आने लगा। विश्व युद्ध हुआ, आर्थिक मंदी आई, अमेरिका के अंदर डेवलपमेंट हुए और दूसरे विकासशील देशों में या वेस्टर्न कंट्रीज़ में जब डेवलपमेंट्स हुए तो धीरे धीरे लोक प्रशासन की प्रकृति या उसके क्षेत्र के अंदर भी विस्तार होने लगा या चेंज होने लगा। Fred W Riggs ने लोक प्रशासन के तुलनात्मक अध्ययन की तीन प्रवृत्तियाँ दी हैं। पहली, Fred W Riggs कहते हैं कि हमारा जो अध्ययन है या जो अध्ययन का क्षेत्र है वह आदर्शात्मक से अनुभव मूलक या अनुभव संबंधी होना चाहिए। आदर्शात्मक को उन्होंने कहा है नॉर्मेटिव और अनुभव संबंधी को उन्होंने कहा है एम्पेरिकल। Fred W Riggs एक ऐसे विचारक थे जिन्होंने अपने मॉडल्स को या अपनी स्टडीज़ को समझाते हुए बहुत से टर्म्स जो हैं वो कॉइन किए, जैसे नॉर्मेटिव, एम्पेरिकल, इडियोग्राफिक, नोमोथेटिक। अब आगे इसके बारे में पढ़ेंगे कि उन्होंने अपने मॉडल्स को समझाने के लिए बहुत सारे टर्म्स जो हैं खुद ही कॉइन किए। वो ये कहते हैं कि आज तक हम आदर्शों की बात करते आए हैं, आदर्श व्यक्ति, आदर्श देश, आदर्श इंस्टीट्यूशन, आदर्श कॉलेज, आदर्श विद्यालय। वो ये कहते हैं आदर्श रूप वास्तविक में कहीं भी किसी भी जगह पर एग्जिस्ट नहीं करता।
करता है बच्चों, आपको पहले भी मैंने बताया हुआ है, आदर्श सिर्फ किताबों में एग्जिस्ट करता है, आदर्श के नज़दीक ज़रूर प्रैक्टिकल लाइफ में या रियल लाइफ में हो सकता है, लेकिन आदर्श की एक व्यक्ति, एक इंस्टीट्यूशन, एक बिल्डिंग, एक विद्यालय, एक कॉलेज पूरी तरह से परफेक्ट हो, ऐसा पॉसिबल नहीं है। तो रिग्स इसी चीज़ को उठाते हुए कहते हैं कि हमें आदर्श से इम्पेरिकल, इम्पेरिकल का मतलब रिसर्च से संबंधित या क्या है उस पे देखना चाहिए। अभी तक हम क्या देखते हैं कि ऐसा होना चाहिए, विद्यालय ऐसा होना चाहिए, कॉलेज ऐसा होना चाहिए, व्यक्ति ऐसा होना चाहिए, नेता ऐसा होना चाहिए, देश ऐसा होना चाहिए, प्रधानमंत्री ऐसा होना चाहिए। इसको छोड़कर अब हमें अध्ययन किस चीज़ का करना है, क्या है। क्या है देखने से हमें क्या पता चलेगा कि ये विद्यालय क्या है। अब इसकी तुलना हम किससे करेंगे, जो चीज़ क्या होना चाहिए। अब क्या है और क्या होना चाहिए में जो फ़र्क है उसे पूरा करने के लिए हमें क्या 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 चीज़ें करनी चाहिए ताकि हम उस एम्पेरिकल रिसर्च से या हम उस अनुभव संबंधी रिसर्च से उस क्या होना चाहिए तक पहुँच सकें। आपको समझ में आ गया होगा नॉर्मेटिव से एम्पेरिकल का क्या अर्थ है कि क्या है उससे हमें देखते हुए क्या होना चाहिए की तरफ बढ़ना चाहिए। तो हम क्या होना चाहिए या जो आदर्श मॉडल है या जो आदर्श स्वरूप है वह तो नहीं बना पाएंगे, लेकिन हम उसके बहुत ही अधिकतम नज़दीक पहुंच सकते हैं। तो तुलनात्मक लोक प्रशासन का सबसे बड़ी प्रवृत्ति क्या होनी चाहिए कि क्या है उसे देखें, उसे सुधारें, उसके अंदर इम्प्रूवमेंट लाएं और उसे क्या होना चाहिए के सफ़र की तरफ लेकर जाएं। तो पहली प्रवृत्ति उन्होंने बताई आदर्शात्मक से अनुभव संबंधी उन्मुखता, यानी कि नॉर्मेटिव से एम्पेरिकल की तरफ हम चलें, क्या होना चाहिए से हम ये चलें कि क्या है और उस क्या है को क्या चाहिए तक हम कैसे पहुंचा पाएंगे। दूसरी चीज़ उन्होंने बोली विशिष्टता से सामान्य परिकता। रिग्स ने विशिष्टता के लिए ईडियोग्राफिक और सामान्य परकता के लिए नोमोथेटिक शब्द का यूज़ किया है। ईडियोग्राफिक या विशिष्ट अध्ययन से उनका मतलब है कि हम किसी एक विशेष ऐतिहासिक घटना, एक विशेष प्रशासनिक समस्या, एक विशेष संस्था, एक विशेष राष्ट्र, एक विशेष जीवनी से संबंधित रहते हैं। इस प्रकार इन अध्ययनों में प्रशासनिक विश्लेषण की विषय वस्तु कोई एक विशेष इकाई होती है।
दूसरी तरफ सामान्य परकता में क्या होता है, जिसे वो नोमोथेटिक का नाम देते हैं, इसके अंदर तुलनात्मक विश्लेषण पर आधारित सिद्धांत के निर्माण की प्रक्रिया पर बल दिया जाता है। तो वह ये कहते हैं एक राष्ट्र, एक व्यक्ति, एक जीवनी, एक राष्ट्र को पढ़ने की जगह हमें नोमोथेटिक, नोमोथेटिक यानी कि तुलनात्मक विश्लेषण पर ध्यान रहना पड़ेगा कि इनकी जीवनी उनसे कैसे फ़र्क है, ये वाला देश उससे कैसे फ़र्क है और उसको हमें क्या होना चाहिए तक कैसे ले जा सकते हैं। तो वह कहते हैं दूसरा नेचर कंपैरेटिव पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का क्या होना चाहिए, विशेषता मतलब एक चीज़ से या एक पर्टिकुलर चीज़ को पढ़ने की जगह हमें नोमोथेटिक सामान्यता परक मतलब उनके आपसी विश्लेषण, तुलनात्मक विश्लेषण के ऊपर ध्यान देना पड़ेगा, तभी हम बीच में उनके बारे में अच्छे से सुधार कर पाएंगे। तीसरा जो उन्होंने दृष्टिकोण दिया है वह दिया है गैर परिस्थिति से परिस्थिति के, इसका मतलब नॉन इकोलॉजिकल से इकोलॉजिकल। इकोलॉजी का मतलब क्या होता है? इकोलॉजी शब्द जो है वह हमने भी इसे ह्यूमन लाइफ साइंसेस से लिया है। लाइफ साइंसेस का क्या मतलब होता है, इकोलॉजी का मतलब क्या होता है? मान लो एक व्यक्ति, एक पेड़, एक पौधा या एक जानवर जो है उसका डेवलपमेंट किस पे डिपेंड करता है? खाली उसके जीन्स पे, खाली उसकी हेरिडिटी पे या खाली उसके बर्थ पर नहीं करता। वह किस वातावरण में पैदा हुआ है, किस एनवायरनमेंट में रह रहा है, किस तरह का क्लाइमेट है, उन सब पर उसका डेवलपमेंट जो है, उसका विकास जो है वो निर्भर करता है। फॉर एग्जाम्पल, एक पेड़ जो पहाड़ों में पाया जाता है वह उस तरह की परिस्थितियों में फलता फूलता है, लेकिन अगर हम उसी पेड़ को लाकर डेजर्ट में उगा दें तो वह उस तरह से फल फूलेगा नहीं। जो चीज़ अमेरिका के अंदर एप्लीकेबल है वो चीज़ इंडिया में भी एप्लीकेबल हो ऐसा ज़रूरी नहीं है। तो वो ये कहते हैं अभी तक हम जो भी अध्ययन करते हैं उस अध्ययन को एक क्लोज्ड एनवायरनमेंट में, मतलब नॉन इकोलॉजिकल का आसपास के एनवायरनमेंट से अबूझ करके अनभिज्ञ होकर उसकी स्टडी करते हैं कि ये एक देश है और उस देश की स्टडी करनी है, या एक ये विद्यालय है उस विद्यालय की हमें स्टडी करनी है। अब हम उस नॉन इकोलॉजिकल से इकोलॉजिकल की तरफ कैसे आएंगे कि हम उस विद्यालय के आस साथ साथ उसके आसपास का वातावरण, कैसा वातावरण, कि उसकी जोग्राफिकल सिचुएशन कैसी है, वहाँ की हिस्टोरिकल परिस्थिति कैसी है, वहाँ का पॉलिटिकल एनवायरनमेंट कैसा है, वहाँ का सोशोलॉजिकल एनवायरनमेंट कैसा है, वहाँ का सामाजिक वातावरण कैसा है, इन सब चीज़ों को ध्यान में रखकर, नज़र में रखकर अगर उस पर्टिकुलर विद्यालय का, इंस्टीट्यूशन का, राष्ट्र का अगर अध्ययन किया जाएगा तो वह अध्ययन ज़्यादा बेटर होगा, तुलनात्मक होगा और उसमें बहुत ही अच्छा तुलनात्मक अध्ययन किया जा सकेगा। सिद्धांत का निर्माण कर पाएँगे हम, विकासशील देशों में समस्याओं का समाधान कर पाएँगे और तुलनात्मक लोक प्रशासन में हम साथ साथ ही तुलनात्मक राजनीति, तुलनात्मक हिस्ट्री, तुलनात्मक ज्योग्राफी और इन सब चीज़ों का भी अध्ययन कर पाएँगे। तो रिग्स ने बहुत ही महत्वपूर्ण बात हमें बताई है तुलनात्मक लोक प्रशासन की प्रकृति के बारे में। पहली चीज़ आपको बताया नॉर्मेटिव से एम्पेरिकल, इसका मतलब क्या होना चाहिए, उस स्थिति से निकलकर हम क्या है और उसको पढ़ें, समझें और उसे क्या होना चाहिए की तरफ के सफ़र की तरफ बढ़ाएँ। दूसरी चीज़ उन्होंने बताई कि हमें एक विशिष्ट चीज़ को पढ़ने की जगह, एक चीज़ को पढ़ने की जगह, ईडियोग्राफिक स्टडीज़ करने की जगह नोमोथेटिक यानी कि सामान्य परकता की तरफ जाना पड़ेगा। और तीसरी चीज़ बहुत ही महत्वपूर्ण उन्होंने बताई कि किसी भी संस्था, किसी भी इंस्टीट्यूशन को हम एक आइसोलेशन में नहीं पढ़ सकते, उसके आसपास की इकोलॉजी को, उसके आसपास के पर्यावरण को हमें ध्यान में रखकर उसके बारे में पढ़ना पड़ेगा, समझना पड़ेगा। तो हमारे को उसकी प्रकृति तुलनात्मक लोक प्रशासन की कैसी रखनी है, नॉन इकोलॉजिकल यानी कि गैर परिस्थितिकीय से परिस्थिति के तरफ यानी कि इकोलॉजिकल की तरफ। अब हम लोक कंपैरेटिव लोक प्रशासन के बारे में आगे नेक्स्ट वीडियोस में और भी पढ़ेंगे। धन्यवाद। बच्चों, आज मैं आप सबको।